जब सितारे तूट कर गिर पड़ेंगे इद श्यम्स कोई राद जब सूरज बिनून हो जाएगा जब सितारे तूट कर गिर पड़ेंगे वा इदन जीवादो सुजिर राद जब पहाड चलाए जाएंगे जब दस महीनी की गाबन उंठे लिया चुटी फिरिंगी यहीं चुटी फिरिंगी वा इदन वफोश खुशिराद जब वख्ची जनवर मारे खबराट के सब जमा हो जाएंगे जब तर्या पड़काएं जाएंगे वा इदन नुफोस खुशिराद जब एक किसम के लोग अकठे की जाएंगे जब जिन्दा गारियों लड़की से पूछा जाएगा बैयर दम मिन को तुराद वो किस कुना हमें कतल की गई थी वेज़ सुफ़ को नशीरत जब नवा अमाल खोले जाएंगे वेज़ सम्राव कुशित जब आस्मान खोल जाएगा वेज़ जफ़ी मुसुईरत और जब दोज़ख और ज्यादा ठेकाई जाएगी वेज़ जन्नत उसरिफद जब जन्नत नजदीक कर दी जाएगी आरिमत नफसों और अखवराद उस वकद हर शफ़ उन आमाल को जाननेगा जो लेकर आया है जब अफ़ताव बिनूर हो जाएगा जब सतूरे सितारे तोटकर गिर पड़ेंगे जब पहाड चलाए जाएंगे जब दस महीनी की गाबन उटेंगे चुटी फिरींगी जब वाशी जन्वर मारे गवराट के सब जवब हो जाएंगे जब बड़का जवब एक किसम के लोग अकटें किये जाएंगे जब जिन्दा गारी होई लड़की से पूचा जाएगा और किस गुणा में कतल की गई जब नाम आमाल खोले जाएंगे जब अस्मान खोल जाएगा और जब जोजफ और ज़्यादा तेकाई जाएगी जब जन्नत नजदीक कर दी जाएगी आनिवत नफसु मा अखवाराट तो इस वकद हर शफ उन आवाल को जान लेगा जो वो लेकर हाया है आम तोरफे आज दुनिया में जो इल्म राइज है और जो इल्म दुनिया में इस वकद पढ़ाया जाता है सुनाया जाता है सिखाया जाता है उस इल्म में सिर्फ इस बात का तसक्रा होता है कि साट सत्र साला अस्ती साला जिन्दगी का केरियर कैसे बना लिया जब या लबून वाहिरं बिन लखायाति दुनिया वाउमान लाखिरति गाफिरों इस दुनिया को तो बहुत जानते इसके पीचों हम से वाकिफ है इसकी काम्यावी और नाकामी से वाकिफ है लेकिन जो हैकी की जिन्दगी है जो वाकी ही केरियर है आज की दुनिया उस पर हवोश है आज का इल्म उस पर उसका इल्म यहां फेल हो जाता है वो इल्म नाकिस है गुर्ण तो गहते हैं ये अंदे हैं अंदे इस 17-17 साल के बद देखती ही कुछ नहीं बनिद्दर का इल्मु फिलाखिरा बनु फिशकी मिना बनु मिना अंदे हैं अंदे शिर्ग की जुलमत की वज़ा से और कुफर की सियाई की वज़ा से इनकी हांखें अन्दी हुगई दिनकी आंके शिर्क की जल्मत की वज़े से और कुफर की जल्म स्याई की वज़े से ये 80 साल के बात के वारा केरियर समझती नहीं है समझती नहीं काफर तो बिल्कुल ही नहीं समझते लेकिन मुसथबवन अपने कुरणाओं की सियायальное की वज़त्तिं से आज उससे Ghा선 हो चुका है उसे बूल बैठा है बस इसी का नाम केरियर रख लियू है बिच्छों का फैस्थला बच्षी ओंका फैस्थला अपने जिंदगी के फैस्थले वो इसी 70-80 साल के केरियर को सामने रखे करता है और इसी कोवियावी समझता है और कोई 70-80 साला केरियर में कोई अच्छे नख्शों में नदर आए तो कहता है बड़ा खुशनसी बाद भी कहां था और कहां पहुँच गया और कोई मुल्क इस 70-80 साल के लिहाज से अपने फैसले करना और तरक्य करना लोका तो इस मुल्क ने बड़ी तरक्य कर लिए लोका तो इस मुल्क ने बड़ी तरक्य कर लिए इस लिए कि आज दुनिया में इल्म जो राइज है ही है हर एक के दिमाद में 80 साल के उपर तक कोई जाता ही नहीं और जो मुल्क भी इस 80-90 साल का केरियर इनसान का बना रहे हैं दुनिया उसी तरक्याफ़ता मुल्क कहती है तरक्याफ़ता मुल्क किसे इटा आ जाता है जो आदमियों की 80-90 साल का केरियर बना रही है उसे दुनिया तरक्याफ़ता मुल्क कहती है वोई तरक्याफ़ता मुल्क जो इनसानों के ऐसे नवे साल का केरियर बनने का सामान करती है आज दुनिया उसे को तरक्याफ़ता मुल्क कहती है और उसी शखसियत के बारे में ये राय होती है कि ये बड़ा तरक्य कर रहा है इसने बड़ी तरक्य की है तो भाई अगर इसका नहम तरक्य होता तो इसका मतलब तो बिलाल ने तो पिर तरक्य नहीं फिर फात्मा ने तो तरक्य नहीं फिर फात्मा ने तो तरक्य नहीं की फिर हदरते सिदीक में तो फैसला अच्छा नहीं किया कि सब कुछ छोड़कर मदीना चले आए सरदारी भी थी, बड़े ताजिर भी थे बड़े मालदारी भी थे सब कुछ पुरुबान कर दिया फिर मुसा बिन अमायद में तो कुई तरक्की नहीं कि इसलिए कि शेजादा थे शेजादे और कीमती निबास और फोईशाद पहना करते थे और सबसे कीमती इतर लगाया करते थे लेकिन जब मरने लगे तो पकुछ भी पूरा नहीं था तो क्या खिर इना का हो के मरे अलिया अज़ ज़ुके इल्म गलत हो गया तो मेयार भी गलत हो गए इल्म गलत हो गया तो मेयार भी गलत हो गया आज लोगों के हाँ मेयार इसलिए गलत हो गया अब लोगों के हाँ नाकाब कामयाब है और कामयाब नाकाब है अकलमन आदमी अहमत है और अखमत आदमी दुनिया के आपना अकलमद है वो आदमी तो अखमत है अल्ला की नभी के नजर में जो 80 साल को 90 साल को सोचे 70 साल को सोचे और खरबे साल के केरियर से गाफल है अल्ला के नभी फर्माद है ये अखमत आदमी अकलमद आदमी तो वो है जो उस केरियर को सुचता है वो अकल बनादमी वो तो बड़ा कम अखल आदमी है जो अपनी जिन्दगी के बेहतरीन पूझे सिहत जिन्दगी के अकाद जिन्दगी की नेमते सिर्फ इस सत्तर असी साल पे जाय कर देता है तो कम अकल अदमी है वो तुरा कल्वाद आदमी नहीं लेकिन आज का इल्म क्या कहते है बड़ा कल्वाद आदमी बड़ा इश्यार तो गुर्ण वजीद जिस इल्म की बात करता है ना भाई कई सिपारे इस पर है और कई जिसे खहें के सूरते इस पर मुश्तविल है के भाई जिन्दगी वो है अब देखो ना कितनी बाते की और एक बात दो बात कितनी आएतों के बात तकरीबन तकरीबन तेरा आएते की और फिर आखिर में कहा अलिमत नफस अल्ला अख़रत वो वक्त आएगा जिस दिन आदमी हर शख अपने आमाल को अपने सामने देखे सारे अहवाल बताए उस जिन्दगी के उस जिन्दगी के अहवाल बताए जब उससा अगाज होगा और वाकी की जिन्दगी उसके बात मरना नहीं है उस जिन्दगी के अहवाल बताए कि ये सारा दिजाम दरम बरम हो जाएगा और सारी नक्षे तूट फूट जाएंगे और फिर क्या होगा अलिबत नफसु माँखवरत उस शफ अपनी आमाल को जान लेगा जो उको लेका रहा ये नहीं कि मरगे और बिटी हो गए ना भाई इंतिकाल कर गए इंतिकाल के मैंने काम्यावी और नाकामी के लिए कोई मेहनत है वाँ सिर्फ नतीजा है बस वाँ जफीर है तो ये साट सतर असे साल केरियर नहीं है भाई ये केरियर बनाने के लिए है जब आपने बच्चों को इंग्लैंड बेजते हैं केरियर बेजते हैं कोई बायर पढ़ने के लिए बेजते हैं केरियर बन जाएगा पढ़ लो थोड़ा सा केरियर बन जाएगा जिन्दगी बन जाएगी तो इसे मेनत कर लो तो हमारे नभी ने भी हम यही सबक दिया था कि साट सतर साल ऐसे गुजार लो कि अल्ला रासी हो जाए केरियर बूं जाइग. 60-70-80 साल ऐसा गजा लो, अल्ला रासी हो जाए केरियर बूं जाएग. तुम्हारा और तुम्azy बच्चे बच्चिए उनकाव. केरियर तो उनका है. तो यह सारा सबक कorno देताय यह इल्म है. भाई, पिगम्रों का इल्म है, नबियों का इल्म है, अल्ला का इल्म है, जिसकर ज्यादा जोर इस पर है, कि अपने केरियर को न भूलना, अपनी हफीकी जिन्दगी को न फरावोश करता, जिन्दगी वो है, अलिवत नफसु मा अखवारत, हर शफ जान लेगा वो आमाल जो लेकर आया है, नेकी लेकर आया है, बदी लेकर आया है, अल्ला को राजी करके आया है, नराज करके आया है, सब सामने आजाएगा, और ये कहेगा, मारी हादल किताब, ला यगादिरु सगीरा, वला कबीरा, इल्ला अहसाहा, मेरे इस लामा आमाल को क्या हुआ, ना इसने को कर अब किसी के साथ नए नए निसाफी नहीं करते खल्वत तरहाई तारीकी जल्वत में जो कुछ किया सामने आ जाए ये अल्ला की शपकत है रखमत है खेरखाई है कि उन हालात से पूरे तोर पे अगाह फर्मा दिया अगाह फर्मा दिया कि वो जिन्दगी है अल्ला उसाखी दिकरीक वा शकुरीक वा हसनी अवादती ऐल्ला हम पर ये आदा कि आख धेरीक वा हसनी आदारीक वादती ने संधिर लोगन तो इलाह वनतोव इलाही सूब है जाहला घुझत ऑन एक्रूमा दिया झाने आ जाड़ित कि उन्मा जाते से होवादी कुनों वे से जावद बास झाल झाल